मध्यप्रदेश में खराप सडकों को लेकर जमकर सियासत हो रही है इसी बीच PWD मंतरी गोपाल भारगव ने बड़ा बयान दिया है गोपाल भारगव ने कहा कि भोपाल की खराप सडकों के सुधार के लिए पैसे नहीं है भोपाल की सडक दुरुस्त करने में करीब आठ महीन लग जाएंगे वही मुख्यमंत्रे शिवरा सिंग चोहान ने 15 दिनों की डेडलाइन दी थी जो अब पूरी होने वाली है लगे जज़र सडकों को लेकर कहा कि अभी तो के लिए बज़ट नहीं है अभी हमारी लिए बज़ट आवंटन नहीं हुआ है जल्द ही सडके सुधारी जाएंगी उन्होंने ये वी कहा कि आठ महीने के अंदर हम सडके गड़ा भी इन्शांदार कर देंगी कलती सपर्विजन अथा डी की थी उसके बारे में कई बार लखा जा चुका था नहीं हो पाया वहां के जन पर दियों का भी कहना था और इस कारण से अब जो गटकरी का आना होगा वहां पर जल्ली ठीक हो जाएंगी जैसे हमारे लिए बजट आवंटन होगा अभी मदवराशी नहीं है लेकिन हम काम करवाएंगे और आठ महीने के अंदर जून के पहले तक हम सारी सड़के पूरी गड़्डा विहीन सांदार कर देंगे भौपाली आपको बतादे सियम शिवरा सिंग ने भौपाल की सड़कों की सुधार के लिए 15 दिन की डेडलाइन दी थी जो अब पूरी होने वाली है वहीं विवागिये मंत्री ने साब तोर पर करिया है कि करीब 8 महीने सड़कों को सुधारने में लगेंगे क्योंकि अभी सड़कों क आप देख रहे हैं दखल नियूज